जैहिन, देखिए हम आपको C295 एरक्राफ्ट के बारे में पूरी डीटेल से आपको बता दिये थे, अब इस एरक्राफ्ट जो 56 की डील हुई थी, जो भारत में बनाये जाना था, एसेंबल करना था, टाटा के साथ मिलकर, अब उसके पहले बैच भारत को मिल गया है, और ये नौसेना को मिला हुआ है, ये एरबस कंपनी और टाटा कंपनी के थाथ बनाये गया था, एसेंबल करना था, इसमें 56 एरकाफ्ट भारत को एक्वायर करना था, जिसमें से हमारे पास पहला बैच जो है, इसका आ गया है, और इसे नौसेना को दिया गया है, देखिए ये मल् प्रिपियार रनेवे पे उतरा, किसी सड़क पे उतर गया, तो धूल धकड़ इसके अंदर घुसेगा ना, तो टार्बो फैन वाले में आग लग जाता, इन सुसरों में आग नहीं लगता, ये बड़ा नीचे उड़ता रते हैं सब, और इनका मल्टी रोल है, और नौसेना के जहाज और पंडूबियों को मारने के लिए, और सोनो बॉइस भी लांच कर सकता है, सोनो बॉइस क्या होता है, पानी में डूब जाते हैं, पूरी तरह अंदर नहीं डूबते हैं, बलकि ये नीचे जाके सोनार का काम करते हैं, और हमें दूस्मन की पंडूबियों की जा इसे बहुत जल्दी रोका जा सकता है, इसकी खासियत ये है कि एरक्राफ्ट केरियर पे भी ये चाहे तो उतर सकता है, हाला कि इतने बड़े जहाज को उतारा नहीं जाता है, लेकिन अमेरिका ने अपने हरकुलियस जहाज पे इस चीज का ट्राइल किया था, बहुत जल्दी ये लोग रूख जाते हैं, इन जहाज की एक खासियत होती है, तो नौसेना में मिलने से काफी फायदा होगा, हाला कि नौसेना के पास पहले से 12 की संख्या में P-8I पोसाइडन एरक्राफ्ट है, जो जिसे हम सम्मरीन हंटर कहा जाता है, ये काफी लंबी दूरी तक जा सकत इसमें कोई खिड्की बगरा नहीं होगा, और ये किसी बी तरह के अपने आत्मरक्षा के लिए फ्लेयर छोड़ सकता है, टॉर्पीडो लांच कर सकता है, पंडूबी के लिए, इसके अंदर पूरी तरह से सिस्टम होता है, देखिए ये सब के पास अपना अपना रडार है कमांड सेंटर है, इसमें कहीं आपको खिड्की नहीं मिलेगा, खिड्की के जगा आपको कम्प्यूटर, डिस्प्ले, रडार, ये सब चीज़े आपको देखने को मिलेगी पोसाइडन एरकाफ में, और ये पूरी तरह से उड़ता हुआ नौसेना का कमांड सेंटर होता है, किसी भी पंडूबी या सिप के ऊपर ये अटाइक कर सकता है, इनका रडार होता है, कापी सब का अपना अपना एरिया होता है, हमारे रक्षा मंतरी राजनाज सिंग भी इसका जायजा ले चुके हैं, और ये कापी जादे खतरनाक होता है, तो P-8I हमारे पास पहले से था, उसमें जूड़ गया ये हमारा C-295 एरक्राफ्ट, अब इनकी संख्या भारत के पास बहुत जादे है, बारा की संख्या में है ये एरक्राफ्ट, इससे कि हम हिंद मास आगर पर डोमिनेट कर सकते हैं, हाला कि हमें अभी ऐसे एरक्राफ्ट की लगभग 20 और संख्या की जर के लिए तो अंदर मशीन सिस्टम लगा जीए हाँ पर, तो कोस्टिंग के वज़े से हम इसे और नहीं ले पा रहे हैं, हला कि हमारे पास 10 अरब सागर में, 10 बंगाल की खाडी में, 10 हिंद मास सागर में, 30 तो ऐसे चाहिए, बाकी 10 ऐसे एक्स्ट्रा बैक अप सर्विसिंग या पिर अलग डेपलोइमेंट के लिए चाहिए, और कम से कम हमारे पास 40 ऐसे P8I होने चाहिए, अला कि जहाज की प्राइसिंग को लेकि ये सिस्टम अटका हुआ है, अला कि भारत आगे अगर कोई जहाज कंपनी के साथ करेगा तो आगे देखा जाएगा, निगरानी के सि और काफी हाई एल्टिट्व पर दूर तक जाके ये निगरानी एकुरेट कर सकता है, अमेरिका इसका बहुत यूज करता है, हाला कि इसका हम लोग नौसेना में यूज करेंगे, अला कि अगर काउंटर इंसरजेंसी या फिर निगरानी के लिए कस्मीर के पहाडी छेतर में इसका यूज करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन पहाड और जंगलों में ड्रोन जादे काम नहीं आते हैं, क्योंकि छुब जाने के बाद ऊपर से कुछ खास चीज दिखता नहीं है, पुछ ये जो MQ-9 Reaper Drone है, इसका एक हमलावर वर्जन भी है, तो अमेरिका ने हमलावर व क्योंकि हम लोग दोनों और से घिरते जा रहा है, सिरलंका मालदी भी चाइना के इंफ्लोएंस में धीरे धीरे काफी हद तक आगे बढ़ चुके है, इसी सिलसिले में भारत की जो हिंदुस्तान एरोनाटिक्स लिमिटेड है, उसने थल सेना, वायू सेना और नौ सेना के ल नहां बचाओ का भी काम किया जा सकता है इसमें, और इसमें ना हम लोग कारपीडों भी लाँच कर सकते हैं, इसमें रडार भी दिया गया है, इसको अगर आप ध्यान से दिखेगा, तो ये रेस्क्यू मिशन कमांडों को ड्रॉप करना की सब कामें भी आ सकता है, इसके समुद्र के ऊपर ही उड़ना है, और समुद्र पे उड़ने के वाज़से एक डिमेरिट ये है, कि अगर इंजन की कोई खराबी आती है, ऐसे नॉर्मल जगहों पर अगर इंजन खराबी आ ये तो आप लैंड करा दीजे वहां पर, इंजन बंद भी हो गया, तो ऑटो समुद्र का पहारी छेतर में था वहां पर, वहां बचना काफी मुश्किल होता है, समुद्र में भी होता है, सीधे नीचे गिर जाता है, तो जब ये नीचे गिरेगा तो इसके अंदर बड़े बड़े बलून होते हैं, उसमें अचानक एर भर जाएगा वहां पर, एर समुद्र के तूरा तो इसके खोपडिया पूटके बढ़ जाएगा, हला करेगा, डूब कोई लूरे हम जल दिया बचाओ हम को यहां पर, तो ये ठीक है ये नौसेना के काम में, क्योंकि अगर इमर्जेंसी स्थिती आई तो उसमें भी कर सकते हैं, दिखिए, नौसेना की जहाजों को हेलिकॉप्टर को दूर अगर समुद्र में हैं, और वहां से अगर उसको निगरानी करना है, तो बार बार अगर वो बंदर का पे या किनारे आएगा, तो उसका फ्यूल खतम होगा, इसलिए नौसेना का कोई जहाज अगर समुद्र में है, 500 किलोमीटर दूर सम इसलिए नौसेना की चाहिए वो लडाकू जहाजों, उनका वीविंग ऐसे फोल्ड हो जाता है, और हलिकॉप्टर हो तो उनका जो रोटर होता है वो घूम जाता है, तो इसका रोटर जो होता है फोल्ड हो जाता है, जिस वज़ए से काफी कम जगा लेता है, और कम जगा ल में फ़ायदा करता हैं हेलिकॉटर को कही न कहीं बीच हेलिकॉप्टर को हैं करना जरूरी होता कि कि का फ्यू जादे नहीं होता है कि बहुत्ज हट रह点 isolरक्रड रचीज1 उतने में उसानिंट कर नहीं का इंट सब्छाइब और चाहिए 15 कोई जहाज पर कोई लुटेवरों ने कभजा कर लिया आभी देखेंगे हैती वीद्रोहियों ने एक जहाज को बाब अलमन्देब जलसंदी जिसको आसुनों का द्वार भी कहते हैं वहां पर कभजा कर लिया वहां पर हेलिकॉप्टर से तो अगर हमें कमांडो उतारना है तो अपने ऑफसोर बोले और बोलेगा यहां पर कि हमको यह चीज को चाहिए तो हेलिकॉप्टर से उसे लाया जा सकता है लेकिन समुद्र में मौसम बिगड़ते रहते हैं समुद्र में मौसम बिगड़ने के कराद सब्सक्रा हेलिकॉप्टर जहाज यह तिया नहां हो कर इसे चाहिए टरभूलेंस यह तरभूलीध यह एक है काि एक आद्मी यहां स मेकनिकली कंट्रोल कर रहा होता है कोई भी जहाज जब इसमें आता है तो अपने नीचे से एक केबल ले आता है वो केबल इस बीयर ट्रैक से अटेच हो जाता है और इस हेलिकॉप्टर इस जहाज को यह बैठा ऑपरेटर जो होता है यह उसे सिंक कर देता है अगर जहाज इधर घुमेगी तो हेलिकॉप्टर भ यह बहुत जरूरी होता है खराब मौसम में उतारने के लिए भारत जो है इधर पाकिस्तान से चाइना से यह दोनों चाइना के पास पंडूबियां इतनी जादे हैं कि अगर हम पंडूबी बनाने की चालू करेंगे तो चाइना की बराबरी करते-करते हमें 50 साल लग जाए पंडूबी किसी भी समय इतनी चोटी होती है कि भारत के आले हमला कर सकती है खत्रा बन सकती है पाकिस्तान की पंडूबी आई पी ने साध जब हम लोग ने सर्जिकल स्ट्राइक किया था तो यहां कराची के बंदरगा से गाइब होई थी अंदर घुज गई थी और हम कर सकते हैं कम दूरी के लिए अलग चाहिए जादे दूरी के लिए अलग चाहिए मीडियम के लिए अलग चाहिए तो देखिए इसके लिए हम लोग ने इसका तोन निकाल लिया कि अगर पास की निगरानी करना है तो धुरू हेलिकॉप्टर ठीक है पास की निगरानी के लि